हेलो दोस्तों, जो bpsc previous year question की सीरीज चल रही है उसका दोस्तों अगला पार्ट पढ़ेंगे। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं यहाँ पे पहले प्रश्न से। बिहार के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? श्री कृष्ण सिंह थे। अगला प्रश्न देखें दोस्तों, स्वतंत्रता पश्चात बिहार का प्रथम राज्यपाल कौन बना था? तो दोस्तों स्वतंत्रता पश्चात बिहार का पहला राज्यपाल जो है जयराम दास दौलत राम बने थे। अगला प्रश्न देख लेंगे, पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन थे जिन्होंने जुलाई 2019 में बिहार के राज्यपाल के रूप में भी श्री फागू चौहान को पद की शपथ दिलाई थी? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा माननीय एपी शाही ने। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर चौथा है तो दोस्तों बिहार दिवस का क्या महत्व है जो हर साल 22 मार्च को मनाया जाता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा 1912 में बिहार के बंगाल प्रेसिडेंट से अलग होने को याद करने के लिए मनाया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस राज्य को केंद्र सरकार द्वारा विशेष श्रेणी का दर्जा कभी प्रदान नहीं किया गया? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा बिहार को। अगला प्रश्न है, जुलाई 2018 तक पटना जिला बिहार के कितने जिलों से सीमाबद्ध था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा 9 जिला। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर सातवां है, बिहार से लोकसभा के लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो दोस्तों बिहार से लोकसभा के लिए कुल 40 सदस्य जो है चुने जाते हैं। अगला प्रश्न है, किन राज्य सरकारों ने 2010 तक स्थानीय निकायों में महिलाओं का आरक्षण 50% कर दिया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा बिहार राज्य में, मध्य प्रदेश में और हिमाचल प्रदेश में। अगला प्रश्न है, बिहार में फरवरी 2005 का अंतिम चरण का चुनाव कब हुआ था? तो दोस्तों बिहार में फरवरी 2005 का अंतिम चरण का चुनाव जो है वो तिरानवे सीटों के लिए हुआ था। अगला प्रश्न है, बिहार का मुख्यमंत्री निम्नलिखित में से कौन नहीं रहे हैं? तो दोस्तों इसमें से जो है रामविलास पासवान जो है वो बिहार के मुख्यमंत्री नहीं थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत की स्वतंत्रता के बाद बिहार के पहले राज्यपाल कौन थे? तो दोस्तों बिहार के पहले राज्यपाल जयराम दास दौलतराम थे। अगला प्रश्न है, बिहार में ग्राम पंचायतों का अंतिम चुनाव कब हुआ था? तो दोस्तों बिहार में ग्राम पंचायतों का अंतिम चुनाव 1978 में हुआ था। अगला प्रश्न है, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? पटना उच्च न्यायालय की स्थापना सन 1916 में हुआ था। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, बिहार में लोकसभा में सांसदों की कुल कितनी संख्या है? तो दोस्तों बिहार में लोकसभा में सांसदों की कुल संख्या चौवन है। अगला प्रश्न है, वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे की समाप्ति पर बिहार में जिलों की कुल संख्या कितनी थी? तो दोस्तों वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे की समाप्ति पर बिहार में जिलों की कुल संख्या पचपन थी। अगला प्रश्न देखेंगे, जातिवाद पर आधारित आतंकवादी सेना की राजनीति निम्नलिखित राज्य में है। तो दोस्तों का सही उत्तर हो जाएगा बिहार राज्य में है। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्न में से बिहार के कौन से जिले के कुछ इलाके पश्चिम बंगाल को दिए गए थे? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा पूर्णिया और मानभूमि। पूर्णिया और मानभूम जिले के कुछ इलाके पश्चिम बंगाल को दिए गए थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, पटना महानगर पालिका में वार्डों की कुल संख्या कितनी है? तो दोस्तों पटना महानगर पालिका में वार्डों की कुल संख्या सत्तावन है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, बिहार राज्य के चुनाव आयुक्त कौन है? तो दोस्तों बिहार राज्य के चुनाव आयुक्त कौन है यहाँ पे? एम एल मजूमदार हैं। जैसा कि दोस्तों ये सन 2002 में पूछा हुआ है, इस समय करंट में जो है उनका आप जो है उत्तर कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों, झारखंड बनने के पश्चात बिहार में लगभग कितने जिले रह गए हैं? तो दोस्तों झारखंड बनने के पश्चात बिहार में अब कितने जिले रह गए हैं? सैंतीस जिले रह गए हैं। लेकिन दोस्तों वर्तमान में बिहार में कुल कितने जिले हैं? अड़तीस जिले हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन बिहार और झारखंड के सह राज्यपाल हैं? तो दोस्तों ये करंट अफेयर का क्वेश्चन हो जाता है, सन 2002 में पूछा गया था। इस समय जो है राज्यपाल जो है बदल चुके हैं। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, प्रश्न नंबर बाईस है, वर्तमान में बिहार के राज्यपाल कौन है? तो दोस्तों इस प्रश्न के अनुसार जो है सन 2004 में पूछा गया था, तो उसमें जो है राज्यपाल उस समय के कौन थे? जस्टिस एम रामा जोइस थे। तो दोस्तों इस समय बिहार के राज्यपाल कौन है, इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अगला प्रश्न है, बिहार विधानसभा में वर्तमान में कुल कितने सदस्य हैं? तो दोस्तों बिहार विधानसभा में वर्तमान में कुल दो सौ तिरालीस सदस्य हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहार के सर्वप्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो दोस्तों बिहार के सर्वप्रथम मुख्यमंत्री डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह थे। अगला प्रश्न है, बिहार में कुल कितने प्रमंडल हैं? बिहार में दोस्तों कुल नौ प्रमंडल हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहार में जिलों की कुल संख्या कितनी है? तो दोस्तों बिहार में कुल कितने जिले हैं? अड़तीस जिले हैं। अड़तीस जिला इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भोला पासवान शास्त्री बिहार के मुख्यमंत्री रहे हैं, कितनी बार मुख्यमंत्री रहे दोस्तों? तीन बार रहे थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न देखेंगे यहाँ पे, बिहार की जनसंख्या डैश डैश से अधिक है। तो दोस्तों बिहार की जनसंख्या जो है वो आठ करोड़ से अधिक है। अगला प्रश्न देखेंगे, बिहार से राज्यसभा के कितने सदस्य जो है चुने जाते हैं? सोलह सदस्य। बिहार से राज्यसभा के सदस्य कितने हैं दोस्तों? सोलह सदस्य हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन कभी भी बिहार का मुख्यमंत्री नहीं रहा है? तो दोस्तों जयप्रकाश नारायण जो है वो कभी भी बिहार के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, बिहार के मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसने की थी? बिहार के मुख्यमंत्री की नियुक्ति जो है दोस्तों राज्यपाल ने किया था। बिहार राज्यसभा के लिए बिहार राज्य से लोकसभा के कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो दोस्तों बिहार राज्यसभा से लोकसभा के कुल जो है चालीस सदस्य चुने जाते हैं। अगला प्रश्न है, वर्तमान बिहार में जिलों की कुल संख्या कितनी है? वर्तमान बिहार में जिलों की कुल संख्या अड़तीस है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, राज्य मंत्री परिषद किसके उत्तरदायी होता है? तो दोस्तों राज्य मंत्री परिषद जो होता है वो विधानसभा के उत्तरदायी होता है। अगला प्रश्न है, बिहार में कुल कितने प्रमंडल हैं? बिहार में दोस्तों कुल नौ प्रमंडल हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, बिहार में लोकसभा सीटों की कुल संख्या कितनी है? बिहार में लोकसभा सीटों की कुल संख्या चालीस है। अगला प्रश्न है, बिहार के मुख्यमंत्री की नियुक्ति जो है किसने किया था? तो दोस्तों बिहार के मुख्यमंत्री की नियुक्ति जो है बिहार के राज्यपाल करते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, सारण जिले का मुख्यालय कहाँ पे है? सारण जिले का मुख्यालय छपरा में स्थित है। अगला प्रश्न है, बिहार पंचायती राज अधिनियम में ग्राम पंचायत की अवधि पांच वर्षों की निर्धारित है, इसकी गणना ऑप्शन सी सही हो जाएगा दोस्तों, पंचायत निर्वाचन के परिणाम घोषित करने की तिथि से की जाती है। अगला प्रश्न है, बिहार पंचायती राज अधिनियम 2006 में दो ग्राम सभा की बैठकों के बीच अधिकतम कितनी अवधि जो है निर्धारित की गई है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन महीने। अगला प्रश्न है, बिहार राज्य में अभी कुल कितने जिले हैं? तो दोस्तों बिहार राज्य में अभी कुल अड़तीस जिले हैं। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न दोस्तों, बिहार विधानसभा में अनुसूचित जाति के लिए कितने सीटें आरक्षित की गई हैं? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा अड़तीस सीटें जो है आरक्षित की गई हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, बिहार में मुखिया अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा जिला पंचायत राज अधिकारी को। अगला प्रश्न है, बिहार में सेवा का अधिकार अधिनियम कब पारित हुआ था? तो दोस्तों बिहार में सेवा का अधिकार अधिनियम 15 अगस्त सन 2011 में पारित हुआ था। अगला प्रश्न है, बिहार लोक शिकायत अधिनियम कब पारित किया गया था? बिहार लोक सेवा, बिहार लोक शिकायत अधिनियम दोस्तों पारित किया गया था 5 जून सन 2016 में। अगला प्रश्न है, बिहार में पंचायत समिति की अंकेक्षणक नियोजन और वित्त का अध्यक्ष कौन होता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा पंचायत समिति के प्रमुख होते हैं। अगला प्रश्न है, बिहार में जिलों की कुल संख्या कितनी है दोस्तों? बिहार में जिलों की संख्या अड़तीस है। अगला प्रश्न है, बिहार के वित्त मंत्री को कौन नियुक्त करता है? तो दोस्तों बिहार के वित्त मंत्री को राज्यपाल जो है नियुक्त करता है। अगला प्रश्न है, बिहार में सबसे पहले राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? बिहार में सबसे पहले राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ अड़सठ में लागू किया गया था। बिहार का मुख्यमंत्री है, तो दोस्तों इसमें पूछ रहा है कि बिहार के कौन मुख्यमंत्री हैं? इस समय दोस्तों बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, इनमें से बिहार के पहले राज्यपाल कौन थे? तो दोस्तों बिहार के पहले राज्यपाल कौन थे इसमें? सर जेम्स डेविड सिप्टन थे। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर अट्ठावन है दोस्तों, बिहार विधानसभा में अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों के लिए कितनी सीटें आरक्षित हैं? तो दोस्तों का सही उत्तर हो जाएगा अड़तीस सीटें जो है आरक्षित हैं। अगला प्रश्न है, बिहार में पंचायत निकायों में महिलाओं को 50 परसेंट आरक्षण किस वर्ष प्रदान किया गया था? सन 2006 में जो है प्रदान किया गया था। अगला प्रश्न दोस्तों, बिहार शिक्षा परियोजना मुख्यतः संबंधित है, किससे संबंधित है दोस्तों? ए तथा बी दोनों से संबंधित है। इसका मतलब दोस्तों प्रारंभिक शिक्षा से भी संबंधित है और प्रौढ़ साक्षरता से भी संबंधित है। अगला प्रश्न है, बिहार में चरवाहा विद्यालयों की संख्या है लगभग कितनी है दोस्तों? बिहार में चरवाहा विद्यालयों की संख्या लगभग 150 है। अगला प्रश्न है, नालंदा विश्वविद्यालय किस लिए विश्व प्रसिद्ध था? तो दोस्तों नालंदा विश्वविद्यालय जो है वो बौद्ध धर्म दर्शन के लिए विश्व प्रसिद्ध था। अगला प्रश्न है, बिहार में कितने विश्वविद्यालय हैं? तो दोस्तों बिहार में कुल बारह जो है विश्वविद्यालय हैं। अगला प्रश्न है, राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय समस्तीपुर में स्थित है। अगला प्रश्न है, बिहार का एक अन्य शिक्षा केंद्र था, तो दोस्तों कौन सा सही उत्तर हो जाएगा? विक्रमशिला। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहार का प्रसिद्ध विश्वविद्यालय था, तो दोस्तों बिहार का प्रसिद्ध विश्वविद्यालय नालंदा में था। अगला प्रश्न है, खुदा बख्श पाठागार कहाँ स्थित है? खुदा बख्श पाठागार स्थित है दोस्तों पटना में।
अगला प्रश्न दोस्तों, मगध विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? मगध विश्वविद्यालय बोधगया में स्थित है। अगला प्रश्न दोस्तों, बिहार में किस वर्ष दूरदर्शन का केंद्र स्थापित किया गया था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में। अगला प्रश्न है, नव नालंदा महाविहार, नव नालंदा महाविहार किसके लिए विख्यात है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा हेनसांग स्मारक के लिए विख्यात है। अगला प्रश्न देखेंगे, 1940 में पटना महिला महिला विश्वविद्यालय की स्थापना निम्नलिखित में से किस समाज के द्वारा किया गया था? तो दोस्तों 1940 में पटना महिला विश्वविद्यालय की स्थापना जो है sisters of the apostolic Carmel के द्वारा जो है स्थापित किया गया था। अगला प्रश्न देखेंगे, डिजिटल बिहार कार्यक्रम के तहत कौन से छात्र 2021 और 22 से कंप्यूटर शिक्षा और प्रशिक्षण प्राप्त करेंगे? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन ई सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम की टैगलाइन क्या है? तो दोस्तों बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम की टैगलाइन है ब्लिसफुल बिहार है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के बिहार राज्य में मौजूद एकमात्र यूनेस्को धरोहर स्थल है? तो दोस्तों इनमें से कोई भी उत्तर जो है सही नहीं होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर तीसरा है, विश्व का सबसे ऊंचा कहा जाने वाला विश्व शांति स्तूप बिहार में कहाँ स्थित है? तो दोस्तों राजगीर में स्थित है। अगला प्रश्न है, नव नालंदा महाविहार किसके लिए जो है दोस्तों विख्यात है? नव नालंदा महाविहार जो है दोस्तों ये पाली अनुसंधान संस्थान के लिए जो है विख्यात है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, निम्नलिखित में से किस नगर में सूर्य मंदिर स्थित है? तो दोस्तों सूर्य मंदिर जो है बिहार में कहाँ स्थित है? देव में स्थित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नगर में जापानियों ने विश्व शांति स्तूप का निर्माण कराया था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा बोधगया में। अगला प्रश्न है दोस्तों, गर्म पानी के स्रोत यहाँ पे हैं। गर्म पानी के स्रोत दोस्तों कहाँ पे हैं? राजगृह में हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहार के पर्यटन स्थलों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन जो है दोस्तों सही है? तो इसमें से दोस्तों चारों कथन जो है सही है। पहला कथन क्या है? ककोलत बिहार राज्य का एक प्रसिद्ध झरना है। भीम बांध बिहार में मुंगेर जिले के दक्षिण पश्चिम में स्थित है। ये दोनों सही है दोस्तों। और बिहार का करंडा कुंड भगवान बुद्ध के जीवन से संबंधित है, ये भी सही है। वीरायतन एक जैन मंदिर एवं संग्रहालय है, ये भी सही है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहार के किस पर्यटन केंद्र पर गर्म जल के अनेक स्रोत हैं? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा राजगीर में। विष्णुपद मंदिर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों विष्णुपद मंदिर जो है वो गया में स्थित है। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से किस नगर में जापानियों ने विश्व शांति स्तूप का निर्माण कराया था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा राजगीर में। अगला प्रश्न है, बोधगया में महाबोधि मंदिर बनवाया गया था जहां पे गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, निम्नलिखित में से किस नगर में सूर्य मंदिर स्थित है? तो दोस्तों सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? देव में स्थित है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, बिहार में निम्नलिखित में से किस एक को हाल ही में विश्व धरोहर समिति द्वारा ऐतिहासिक महत्व की विरासत स्थल के रूप में जोड़ा गया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा नालंदा महाविहार को। अगला प्रश्न है, बिहार का प्रसिद्ध सिंहेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों बिहार का प्रसिद्ध सिंहेश्वर मंदिर जो है मधेपुरा में स्थित है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, बिहार का सबसे पुराना गिरजाघर कौन सा है? तो दोस्तों बिहार का सबसे पुराना गिरजाघर पादरी की हवेली है। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से किसे वर्ष 2022 में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में जोड़ा गया है? तो दोस्तों इसमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं होगा। अगला प्रश्न दोस्तों, बिहार का प्रसिद्ध पशु मेला कार्तिक पूर्णिमा में आयोजित होता है, कहां पर दोस्तों आयोजित होता है? सोनपुर में। अगला प्रश्न है, बिहार का अद्वितीय त्योहार कौन सा है? तो दोस्तों बिहार का अद्वितीय त्योहार छठ पूजा है। अगला प्रश्न है, बिहार का प्रसिद्ध नृत्य जाना जाता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा विदेशिया। अगला प्रश्न है दोस्तों, थावे का तीर्थ स्थल किस जिस जिले में स्थित है वह कौन सा है? थावे का तीर्थ स्थल दोस्तों बिहार के गोपालगंज में स्थित है। अगला प्रश्न है, बिहार की पेंटिंग विधा कौन सी है? तो दोस्तों बिहार की पेंटिंग विधा कौन सी है? मधुबनी है। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक मूर्ति शिल्प मौर्य काल का नहीं है? तो दोस्तों मथुरा से प्राप्त खड़ी बुद्ध मूर्ति जो है ये मौर्य काल का नहीं है। अगला प्रश्न देखेंगे, बराबर की गुहाओं को अशोक ने किस संप्रदाय को दान में दिया था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा आजीवक। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहार का प्रमुख त्योहार कौन सा है? तो दोस्तों बिहार का प्रमुख त्योहार छठ पूजा है। अगला प्रश्न है, विष्णुपद मंदिर का निर्माण गया में फल्गु नदी के किनारे किसने करवाया था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा रानी अहिल्याबाई ने करवाया था। सितारा देवी किस विद्या से संबंधित हैं? सितारा देवी दोस्तों वो कथक नृत्य से जो है संबंधित हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, बिहार की द्वितीय राजभाषा कौन सा है? तो दोस्तों बिहार की द्वितीय राजभाषा उर्दू है। अगला प्रश्न है, पाइका नृत्य का संबंध किस राज्य से है? पाइका नृत्य का संबंध दोस्तों वो बिहार राज्य से है। अगला प्रश्न है, बिहार का प्रसिद्ध पर्व कौन सा है दोस्तों? छठ पूजा है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, बिहार की पेंटिंग विधा कौन सी है? तो दोस्तों बिहार की पेंटिंग विधा मधुबनी है। अगला प्रश्न है, बिहार के किस नृत्य को गुजरात के गरबा के रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा जुमारी को। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।